हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of wands and truth. और देखिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं एक्टिव एनर्जीज की बात करता है, एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसी से ही रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। आप अपफ्रंट होके हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए इन the process हो सकता है कि कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंट भी हो रहे हैं, और अगर ऐसा आप महसूस करें तो ज़रूर इस चीज़ को Taurus चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए कॉन्फिडेंस बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट कहीं चीज़ों को ख़राब करता है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि बहुत एक एक्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ बोल्ड डिसीजंस, कुछ बोल्ड चॉइसेस अगर आपको लेने पड़े तो वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए ट्रुथ का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ही ट्रुथफुली, बहुत ही ऑनेस्टली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ट्रुथ का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि जो भी इस वीक आप करें, आप कहीं अपने आप को सच से ज़रूर वाकिफ़ करें, रियलिटी को एक्सेप्ट करते हुए ही आप चीज़ों को डील करें। क्योंकि देखिए कितनी बारी हम रियलिटी को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, कहीं हम इग्नोर करते हैं, अवॉइड करते हैं, क्योंकि मन ही मन हमें पता होता है कि अगर हम एक्सेप्ट करेंगे तो हम हर्ट होंगे और इसीलिए हम डिनायल मोड में भी रहते हैं। हालांकि देखिए ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं, लेकिन अभी मुझे पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड एक एग्जाम्पल याद आ रहा है, क्योंकि मैंने बहुत बारी रिलेशनशिप्स में देखा है सामने वाला बहुत ही क्लियरली कमिटमेंट के लिए मना कर रहा है और अगर आप कमिटमेंट चाह रहे हैं बहुत ज़्यादा तो आप दोनों के गोल्स अलाइन नहीं हो रहे हैं और आगे जाके परेशानी हो सकती है। लेकिन इतना ज़्यादा you know एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे होते हैं कि उस टाइम उस सच को इग्नोर कर देते हैं और you know बिना सोचे समझे रिलेशनशिप में आगे बढ़ते हैं, अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, एनर्जीज इन्वेस्ट करते हैं और फिर देखिए फ्यूचर में बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि आपका गोल कुछ और है, आपका मकसद कुछ और है, आप कुछ और चाह रहे हैं और सामने वाला तो वो चाह ही नहीं रहा है जिसको आपने बिगनिंग में अवॉइड किया। और फिर देखिए सामने वाला बहुत ही क्लियरली कह देता है कि भाई मैंने तो आपको कमिटमेंट के लिए कहा ही नहीं है, मेरी तरफ से तो कोई कमिटमेंट ही नहीं थी। और फिर देखिए लोग बहुत हर्ट होते हैं। तो देखिए ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। इसी तरीके से जो भी आप करें, कहीं फिर से मैं कहूँगी रियलिटी के लिए एक एक्सेप्टेंस लाते हुए करें, सच से अपने आप को वाकिफ़ करते हुए करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and awareness. और देखिए अवेयरनेस का कार्ड भी कहीं वही चीज़ कह रहा है जो मैंने आपको अभी कही। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में बहुत अवेयर होके, बहुत कॉन्शियस होके आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, नहीं तो देखिए यहाँ पे भी कुछ लोगों के लिए ये मैसेज हो सकता है कि यही कॉन्शियसनेस, यही एक अवेयरनेस आप चीज़ों को लेकर रखें। और देखिए सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, माइंड से अगेन मैं कहूँगी चलने की बात करता है। तो पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप काफ़ी इमोशनल हुए, काफ़ी सेंटिमेंटल हुए, तो इस वीक कहीं उन्हीं इमोशंस, उन्हीं सेंटिमेंट से आप अपने आप को कट करते हुए दिख रहे हैं, डिस्कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ही डिटैचमेंट या तो आप रखना चाह रहे हैं या फिर एक डिटैचमेंट आती हुई दिख रही है। और देखिए जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप एक क्लैरिटी के साथ उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। पीछे उसी से ही रिलेटेड अगर कोई कन्फ्यूजन थी तो उसको भी अगेन आप क्लियर करते हुए दिख रहे हैं। इन the process आपका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत ब्लंट अपने क्लोज्ड वन, अपने लव्ड वंस के साथ रह सकता है। और देखिए दूसरी बात, यहाँ पे दोनों ही क्वींस के कार्ड्स हैं।
और क्वींस कहीं फेमिनिन एनर्जीज़ की बात करते हैं तो देखिए पर्सनल, प्रोफेशनल या फिर दोनों ही फ्रंट्स के लिए या तो कोई फीमेल है जिनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज़ हैं, या फिर किसी फीमेल की तरफ से एक इंटरफेरेंस, एक इन्वॉल्वमेंट आपकी लाइफ में इस वीक रह रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कन्फ्रंट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी भी चीज़ को लेकर अगर एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगेन उसको आप कन्फ्रंट करें, उसको आप सप्रेस ना करें, उसको आप इग्नोर ना करें। इनफैक्ट देखिए यहाँ पे तीनों ही डीपर लेवल के कार्ड्स एक ही बात कह रहे हैं, क्योंकि देखिए जब भी भी इन फियर्स को हम सप्रेस करते हैं तो टेम्परेरली तो हम अच्छा फील करते हैं, लेकिन कहीं बैक एंड पे यही चीज़ें एकुमुलेट होती रहती हैं, इकट्ठी होती रहती हैं और एक दिन ये इतनी बड़ी हो जाती हैं कि चाह के भी हम इनको इग्नोर नहीं कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान हो जाते हैं क्योंकि वो चीज़ें इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम उनको हैंडल ही नहीं कर पाते हैं। देखिए इंग्लिश में एक कोट भी है, a stitch in time saves nine. अगर टाइम पे ही चीज़ों को आप अपफ्रंट होके डील कर लें तो उनको बड़ा होने से आप बचा लेते हैं। और फिर से मैं कहूँगी इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए थर्ड आई चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। और देखिए दूसरी बात थर्ड आई चक्रा का कार्ड कहता है कि इस वीक आप अपनी इंट्यूशन, अपनी गट फीलिंग को फॉलो करें, अपनी इनर वॉइस को आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।